Hello and I welcome you to World Affairs. मैं हूं prashant dhawan. India is our best friend, ये रिसेंटली कहा है afghanistan के लोगों ने। एक यूरोपियन कंपनी ने बड़े स्केल पर survey किया afghanistan में, इनसे पूछा कि किस कंट्री को आप मानते हो Best Friend, और सबसे ज़्यादा परसेंटेज के हिसाब से वोट यहाँ पर मिले India को। बाकी कंट्रीज भी यहाँ पर शामिल है, वैसे यूएस है, पाकिस्तान है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बाकी कंट्रीज को कितने परसेंट वोट मिले हैं और क्या इंडियंस, जब इंडियन से पूछा जाता है कि क्या आप afghanistan को ट्रस्ट करते हो, क्या आप मानते हो कि afghanistan India का एक Best Friend है, तो इंडियंस का यहाँ पर क्या मानना है ये भी हम जानेंगे। बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा, मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा। रिसेंटली आपने देखा होगा न्यूज सामने आई है कि फाइनेंशियल ईयर 2021 में टोटल 1.6 लाख इंडियंस ने भारतीय नागरिकता छोड़कर किसी और कंट्री में नागरिकता प्राप्त कर ली थी। तो आपको बताना है कि ज्यादातर इंडियंस इंडियन सिटीजनशिप छोड़कर किस कंट्री की सिटीजनशिप एक्वायर कर रहे हैं। इस पर रिसेंटली बहुत से आर्टिकल भी पब्लिश हुए थे। तो ये है यहाँ पे आपकी option, United Arab Emirates, USA, UK या फिर कतर। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। ऑलराइट, सो afghanistan एक स्ट्रेटेजिकली बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट देश है। आबादी है इस देश की 3 करोड़ 90 लाख के आसपास। अब यहां पर आप कहेंगे वेट, सो afghanistan में एक यूरोपियन कंपनी ने survey किया कैसे, क्योंकि यहाँ पर कोई इंटरनेशनल फ्लाइट तो ऑपरेट करती नहीं है, तो कैसे यूरोप से लोग यहाँ पर पहुंचे afghanistan में। देखिए afghanistan में मैं आपको बता दूं आज के समय 90% जो पॉपुलेशन है ये सेलफोन यूज करती है। सेलफोन में इनके पास इंटरनेट है और हजारों लोगों से यहाँ पर एक सवाल पूछा गया ऑनलाइन फोरम द्वारा कि क्या आप मानते हैं कि तालिबान ऑनेस्ट है, क्या आप मानते हैं कि India आपका Best Friend है। ऐसे बहुत सारे सवाल पूछे गए और इसका जवाब दिया डायरेक्टली afghanistan के लोगों ने। अब सबसे इंटरेस्टिंग बात मुझे यहाँ पर यह लगी कि 78% afghanistan के लोगों ने यह कहा है कि अशरफ गनी के अंडर जो सरकार चल रही थी afghanistan की वो ज़्यादा करप्ट थी, ज़्यादा भ्रष्ट थी compare to the current Taliban government. ये अपने आप में बहुत ही एक इंटरेस्टिंग स्टैटिस्टिक है। दूसरी बात, लोगों से जब ये पूछा गया कि क्या तालिबान को afghanistan में लाने के पीछे पाकिस्तान का हाथ था, तो 83% लोगों ने कहा कि हाँ बिल्कुल पाकिस्तान का हाथ था, और 67% लोगों ने कहा कि इसमें चाइना का भी सपोर्ट इनको मिला है। मगर इसका मतलब ये नहीं है कि करंट afghanistan की आबादी तालिबान को सपोर्ट करती है। मेजॉरिटी afghanistan की पॉपुलेशन ये मानती है कि तालिबान के लोग भी काफी करप्शन करते हैं और अगर तालिबान ने डेमोक्रेसी वापस स्थापित नहीं करी afghanistan में तो afghanistan में हो सकता है कि इन the future हालात और ज्यादा बदतर हो जाएं। फिर देखिए afghanistan के लोगों से यह पूछा गया कि किस कंट्री को आप मानते हैं कि afghanistan का Best Friend है, ये देश हमेशा afghanistan के साथ खड़ा रहा। तो इस survey में 69% afghanistan के लोगों ने कहा कि India, India is our best friend. अब यहां पर आप कहोगे अच्छा ठीक है, 69 परसेंट ने कह दिया कि India is our best friend. बाकी जो 31 परसेंट है वो मानते हैं कि India is not our best friend. नहीं नहीं, देखो यहाँ पे हुआ ये है कि मान लो आप फॉर एग्जांपल 100 लोगों से पूछा कि आपके हिसाब से afghanistan का best friend country कौन सा है, तो 69 लोगों ने कहा कि India. उसके बाद नंबर टू पे था यूएसए। जी हाँ, यूएसए आज भी नंबर टू पे है। कई afghanistan के लोग मानते हैं कि अमेरिकन जब रहते थे afghanistan में तो उस टाइम करप्शन कम था, सब कुछ ठीक ठाक चलता था। अब आज भी एक साइजेबल पॉपुलेशन है afghanistan में जो चाहती है कि यूएसए कहीं ना कहीं हेल्प करता रहे afghanistan को। तो India के बाद 22 परसेंट वोट यहाँ पर मिला यूएसए को। फिर यूएसए के बाद देखो 10 परसेंट यहाँ पर वोट मिला है पाकिस्तान को, और उसके बाद 9 परसेंट वोट मिला है रशिया को, 6 परसेंट वोट मिला है सऊदी अरेबिया को, और सिर्फ 4 परसेंट वोट मिला है चाइना को। तो मतलब कि बहुत ही ज़्यादा कम परसेंटेज के लोग हैं इन afghanistan जो मानते हैं कि चाइना पाकिस्तान का कुछ पॉजिटिव इंपैक्ट रहा है इन afghanistan. और मैं ये रिपोर्ट पढ़ रहा था, इंटरेस्टिंग बात देखिए, इस रिपोर्ट में ही लिखा है कि India की जो कांस्टेंट इन्वेस्टमेंट रही है afghanistan में, जिस तरीके से India ने हेल्प किया है afghanistan को ओवर द ईयर्स, इसका ही नतीजा है कि India को इतनी ज़्यादा हाई परसेंटेज मिली है। अब यहाँ पे आप देख पाओगे लिखा हुआ है, this is not just a reflection and recognition of various development initiatives taken by India and Afghanistan, but also long standing considerate and indulgent policy of India towards Afghanistan. ये ऐसा नहीं है कि हम लोगों ने उनके लिए बस डैम वगैरह बना दिए या फिर उनके लिए कुछ हमने फंड्स दे दिए तो ये सब है। afghanistan के लोग जेन्युइनली ये बात समझते हैं कि कई दशकों से India कॉन्स्टेंटली afghanistan के लोगों की बेहतरी के लिए काम करता आया है, चाहे रिसेंटली afghanistan में जो भूचाल आया हो या फिर कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की आवश्यकता हो, India has always stood with the people of Afghanistan. और मैं आपको ऐसे ये बता दूं कि India की जो ये फॉरेन पॉलिसी एक बहुत ही बड़ी सक्सेस साबित हुई है afghanistan में। हमारी कोशिश यही है कि सेम टाइप की सक्सेस हमको मिले बांग्लादेश में और इवन मालदीव्स में। बांग्लादेश में आप देखोगे ज़्यादातर जो लोग हैं वो India को as a best friend country मानते नहीं हैं। हाँ, बांग्लादेश की सरकार ज़रूर मानती है कि India उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मगर बांग्लादेश में आम लोगों को मैं कहूँगा हिस्ट्री की या तो इतनी नॉलेज नहीं है या फिर वो भूल चुके हैं कि किस तरीके से India is responsible for the creation of Bangladesh. खैर, अब ये तो हमने बात करी है कि किस तरीके से afghanistan के लोग देखते हैं India को। क्या इंडियंस भी सेम टाइप का एक परसेप्शन रखते हैं टुवर्ड्स afghanistan? तो इसका आंसर है नहीं। देखिए, रियलिटी ये है कि साउथ एशिया में हमारा जो ये रीजन है, यहाँ पर इंडियंस अगर एक कंट्री को सबसे ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं, मानते हैं कि इनके साथ हमारी इंटरेक्शन काफ़ी अच्छी है, कल्चरली काफ़ी हद तक सिमिलरिटी है, तो वो देश है श्रीलंका। उसके बाद आपको नेपाल मिलेगा, भूटान मिलेगा। बांग्लादेश और afghanistan की जो परसेंटेज है ओवरऑल, बांग्लादेश और पाकिस्तान की जो परसेंटेज है इस मामले में, ये आपको काफ़ी कम मिलेगी। और अगर आप सोच रहे हैं कि ऐसा क्यों है, afghanistan का आम नागरिक तो India को पसंद करता है, मगर India में ना थोड़ा सा एक आप कह सकते हैं डाउट है afghanistan को लेकर। देखिए, इसका रीज़न बहुत ही सिंपल है। रीज़न ये है कि जिस तरीके से माइनॉरिटीज़ पर अटैक होते हैं, दिन दिहाड़े अटैक होते हैं माइनॉरिटीज़ पर इन afghanistan, हिंदू सिख पॉपुलेशन अब बस मतलब बहुत ज़्यादा कम बची है। आतंकवादियों को भी ढूंढ ढूंढ के अटैक करना पड़ता होगा। तो ये सब जब जानकारी India में मिलती है तो ऑब्वियसली इससे afghanistan की एक बहुत ही फ्रेंडली इमेज India में नहीं आती। तो मेरे हिसाब से afghanistan में कोशिश ये करनी चाहिए इनको कि माइनॉरिटी अब जितनी भी बची है, थोड़े बहुत लोग जब जितने भी बचे हैं, कोशिश ये करें कि इनको कष्ट ना हो, ये लोग आराम से अपना रिलीजन प्रैक्टिस कर पाए। और मेरे हिसाब से ये इतना मुश्किल होगा नहीं। 99 पॉइंट मतलब फाइव जीरो परसेंट जो आबादी है ये इस्लाम फॉलो करती है, बाकी 0.50% लोग जो हैं उनके लिए कुछ केयर करना इतना मुश्किल काम नहीं होगा। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा कि क्या आप मानते हैं कि afghanistan India का एक best friend country है, या फिर एटलीस्ट अगर आप एक लिस्ट बनाओगे India के 5 मोस्ट इंपॉर्टेंट friendly countries की, तो क्या उस लिस्ट में आप afghanistan को रखोगे या नहीं? लिखेगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में। ये भी अपना छोटा सा survey हो रहा है यहाँ पर, मैं जेन्युइनली जानना चाहूंगा आपका ओपिनियन। ना वापस आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ कि इंडियन नेशनल्स भारतीय नागरिकता छोड़कर ज्यादातर किस कंट्री की नागरिकता प्राप्त कर रहे हैं? तो सही उत्तर यहाँ पे है option B, the United States of America. यहाँ पर आप देख पाओगे पिछले साल ही ओवर द लास्ट ईयर 1.63 लाख इंडियंस ने अपनी नागरिकता छोड़ दी और ज़्यादातर जो इंडियन जा रहे हैं ये जा रहे हैं यूएसए में, कनाडा में और यूके में। और हाँ, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, Unacademy की अभी जो स्पेशल सेल चल रही है 20% की, ये 22 तारीख मध्य रात्रि को ख़त्म हो जाएगी। तो आपके पास कुछ ही दिन बचे हैं। कमेंट सेक्शन में जाओ, अगर आप कोई भी एग्जाम है, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, IIT, NEET, bank, SSC, UPSC, आप परचेज कर सकते हैं Unacademy के क्वालिटी कोर्सेज। यूजुअली डिस्काउंट होता है 10%, आजकल ये डिस्काउंट चल रहा है 20% का। तो फॉर एग्जांपल अगर मान लो आप प्रिपेयर कर रहे हो लेट्स से फॉर यूपीएससी, क्लिक करिए यूपीएससी पर और यहाँ पे आप परचेज कर पाओगे यूपीएससी का कोर्स। और अगर मान लो आप अभी एक कॉलेज स्टूडेंट हो, टाइम है 2-3 साल का, आराम से आपको 2025 के आसपास एक अटेम्प्ट देना है यूपीएससी का, तो जो 36 महीने का कोर्स है ये भी आप कर सकते हैं परचेज। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं पे करने की आवश्यकता नहीं है। यूज़ करिए कोड PD10 और यहाँ पे आप देख पाओगे सीधा 20% आपको डिस्काउंट मिलेगा। 22 तारीख को ये सेल खत्म हो जाएगी। So use the code PD10 and save your hard earned money. इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.